दोस्तों पिछले टॉपिक में जब हम लोग arithmetic operator यूज कर लेते हैं, तो हम लोगों ने देखा कि जब हम दो numbers को add करने की कोशिश कर रहे हैं, वो बिना add होए, वो concatenate हो रहा है, एक के बाद एक बैठ रहा है, इसका कारण में ने बताया था कि जब भी user से हम लोग data लेते हैं, प्रॉम्ट डियालोग बॉक्स खित्रों से, तो actually यह text form में आता है, यह string, यह string होता है, तो यह add करने से यह concatenate होता है, यह एक बैठ जाता है, तो इसका solution भी मैंने बता रहा था कि जो partsint function है, उसको use करके हम लोग, एक string को integer में convert कर सकते हैं, तो चलिए आज के topic में हम लोग वही सिखेंगे JavaScript fundamentals में, कि कैसे हम लोग एक string को number में convert कर सकते हैं, two numbers using partsint, इस बार हम लोग partsint function को use करेंगे, तो चलिए, हमारे editor में जाते हैं, sublime text में, हम लोग वो पुराना program खोल लेते हैं, जो PRG1 हम लोगों ने किया था, इसमें हमारा addition का सही-सही नहीं आ रहा था result, तो desktop में हमारा folder चाबसक्र में PRG1 है, यह program कुछ ऐसा था, और इसको run करते हैं, तो हम लोग देखेंगे, कि हम लोग जो input दे रहा है, यह उसको concatimate कर रहा है, जैसे 45 दिया था, मैंने पुराना input ही लिख रहा है, और दूसरा number दिया था, 87, ok करते हैं, तो 4587 आ रहा है, sum, यह गलत है, इसका solution होगा parsing, तो चलिए हम लोग parsing का यूज़ करते हैं, इसी file को हम लोग save as कर लेते हैं, और एक नए नाम से save कर लेते हैं, इसका नाम होगा prg2.htm, तो हमें कम लिखना परेगा दोस्ते, तो यह हमारा program था, तो prompt के आगे, हम लोग, वो जो हमारा method है, यह function है parsing, उसको use करेंगे, तो prompt data ले रहा है, वो as a string हा रहा है, और उस पूरे input को, जो prompt के त्षो से कर रहे हैं, उसको अगर हम लोग parsing के अंदर डाल देते हैं, तो वो convert कर वेगा उसको integer में, क्योंकि जावा स्क्रिंट टाइपलेस programming language है, इसमें user input string होता है, तो हमें उसको convert करना पड़ेगा, एन वन में store करने के लिए, तो चलिए हमनों लिखेंगे, पार्सेंट और पार्सेंट function के अंदर हम लोग डाल देंगे, यह total हमारा जो prompt लिखा है, इस नहीं है दोस्तों, और हमारा input string से convert होके, integer में आ जाएगा, दूसरा वाला input के लिए भी सेम चीज़ करेंगे हम लोग, अभी अगर हम लोग n1 और n2 के add करते हैं, तो हमें साई result मिलेगा, चलिए रन कर लेते हैं, 45, पहला input, दूसरा input, शेकेंड नमबर हम लोग डाल देंगे, 87, रोके करते ही, हम लोग देखते ही, 132 हमारा result है, जो कि सही है, तो इस बार पार्ट से हम लोगों ने string को नमबर में convert कर लिया, और हम लोगों को सही result मिलेगा, मिलते हैं, और एक्ट टापिक के साथ, नेक्स्ट चेट चुरेंगे,